हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका फिर से Prime Biology पर। आज फिर से हम कुछ क्वेश्चंस देखने वाले हैं। आज वाले क्वेश्चंस बिल्कुल नए हैं, साथ ही इसमें से कुछ पुराने क्वेश्चंस की भी प्रैक्टिस करने वाले हैं हम। कुछ क्वेश्चंस नए हैं और कुछ क्वेश्चंस पुराने हैं। जो भी लास्ट लेक्चर में हमने क्वेश्चन सोल्व करे थे क्वेश्चन बैंक वन में, उनमें से जो क्वेश्चंस हैं वो इस वाले में रिपीट नहीं होंगे। इसमें एक अलग ही क्वेश्चंस हैं जो कि आपकी प्रैक्टिस को और बेहतरीन बनाएंगे। तो कोई स्टूडेंट अगर इसको टेस्ट पेपर की तरह देना चाहता है तो वह डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के द्वारा पेपर को डाउनलोड कर सकता है और उस पेपर को सोल्व कर सकता है। सोल्व करने के बाद फिर वो वीडियो को देख सकता है और अपने आंसर मिलान करके खुद को मार्क्स दे सकता है। तो जिसको टेस्ट पेपर की तरह देना है वो टेस्ट पेपर की तरह दे सकता है, और जिसको टेस्ट पेपर की तरह नहीं देना है, कंटिन्यू रखना है, ऐसे ही वीडियो के साथ में चलना है, तो वो लगातार इसको देख सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि अपने फ्रेंड्स तक भी क्वेश्चंस पहुंच सके, उनको भी प्रैक्टिस हो सके। ठीक है, तो शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, मानव में प्राथमिक शुक्र कोशिका में अलिंग सूत्र की संख्या होती है। अलिंग सूत्र मतलब ऑटोसोमल क्रोमोसोम। ऑटोसोमल क्रोमोसोम किसके, किसको कहते हैं? ऐसे क्रोमोसोम जो सेक्स क्रोमोसोम्स के अलावा हो। तो सेक्स क्रोमोसोम हमारे अंदर एक पेयर होता है, मतलब दो क्रोमोसोम होते हैं, बाकी के सभी क्रोमोसोम अलिंग क्रोमोसोम होते हैं। ठीक है, तो अलिंग क्रोमोसोम की संख्या यहाँ कितनी हो जाएगी? 44, चौवालीस, क्योंकि टोटल क्रोमोसोम कितने होते हैं? 46, या फिर बोल सकते हैं 23 पेयर होते हैं, जिसमें से 22 पेयर ऑटोसोमल होते हैं। लेकिन हमको यहाँ पेयर नहीं, संख्या पूछी है, तो संख्या में हम बोल सकते हैं चौवालीस। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से माइकोप्लाज्मा द्वारा उत्पन्न रोग हैं। अब माइकोप्लाज्मा जो है सबसे छोटी कोशिका होती है और इसके द्वारा कौन सा डिजीज उत्पन्न किया जाता है? तो पपीते का गुच्छी चूर्ण रोग, सूर्यमुखी का एस्टर पीला रोग और बैंगन का लघुपर्ण रोग, ये तीनों रोग इस माइकोप्लाज्मा के द्वारा उत्पन्न होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भ्रूणीय परिवर्धन के दौरान सबसे पहले कौन बनता है? जो ऑर्गन दे रखे हैं इनमें से पहला ऑर्गन कौन बनता है एम्ब्रियो के अंदर? तो वह बनता है हृदय। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, पित्त द्वारा वसा का पायसीकरण कहाँ होता है? जो वसा का पाचन होता है पायसीकरण के द्वारा होता है, पायसीकरण प्रोसेस चलता है। पित्त, पित्त में जो वर्णक होते हैं, पिगमेंट होते हैं या लवण होते हैं पित्त के, वो इस वसा का पायसीकरण करते हैं। तो यह किस जगह पर होता है पूरी एलिमेंट्री कैनाल में? तो आमाशय में होता है, ग्रहणी में होता है, यकृत में होता है या अग्नाशय में होता है। तो यह होता है ग्रहणी में, जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन है। क्वेश्चन नंबर सेवन, चावल का टुंगरो रोग निम्न में से किसके द्वारा होता है? जो चावल में टुंगरो रोग होता है वह निम्न में से किसके द्वारा होता है? तो वह विषाणु के द्वारा होता है, जीवाणु, कवक और प्रियोन्स के द्वारा नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर एट, हेनले के लूप में मुख्यतः निम्न में से किसका अवशोषण किया जाता है? जो किडनी में ट्यूब्यूल्स पाई जाती हैं जिसमें डीसीटी, पीसीटी, समीपस्थ कुंडलित नलिका, फिर उसके बाद हेनले लूप, फिर उसके बाद डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबुल, दूरस्थ नलिका। उसमें से जो हेनले लूप है उसके अंदर इन चारों में से किसका अवशोषण सबसे अधिक होता है? तो हेनले के लूप के अंदर मुख्यतः जल का अवशोषण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा बहुरूपी कोशिकांग है? तो बहुरूपी कोशिकांग होता है लाइसोसोम, जो कि अलग अलग प्रोसेस शो करता है, जैसे फेगोसाइटोसिस शो करता है, जिसमें पिनोसाइटोसिस या एक्सोसाइटोसिस भी शो करता है, अलग अलग इसके रूप होते हैं, तो इसको बहु बहु बहुरूपी कोशिकांग बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मुख से लिया जाने वाला टीका कौन सा है? तो मुख से लिया जाने वाले टीके के अंदर जैसे हिपेटाइटिस बी, पोलियो, टिटनेस, इनमें से कौन सा सही रहेगा? तो जो आप सभी को पता है पोलियो की जो दवाई पिलाई जाती है उसके अंदर इसका वैक्सीन होता है ये एक प्रकार का, तो पोलियो जो है इसको मुंह से लिया जाने वाला वैक्सीन है या टीका है, ठीक है। मानव शरीर में अस्थायी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? अस्थायी का मतलब है कुछ समय के लिए बनती है, तो ऐसी अंतःस्रावी एंडोक्राइनल ग्लैंड का नाम बताना है जो अस्थायी है, वह टेम्पररी है, ठीक है। तो पीनियल ग्रंथि, कार्पस ल्यूटियम, पीयूष ग्रंथि या अग्नाशय ग्रंथि। तो इसका सही आंसर है कार्पस ल्यूटियम। कार्पस ल्यूटियम जो है यह मादा के अंदर इसकी ओवरी में बनती है। कार्पस ल्यूटियम जब एग का रिलीज हो जाता है, फोर्थ मेंस्ट्रुअल साइकिल जो चलती है उसके फोर्टीनथवें दिन के अंदर एग रिलीज हो जाता है, और जो ग्रेन्युलोसा सेल्स बचती है वो कार्पस ल्यूटियम बना लेती हैं, और अगर फर्टिलाइजेशन डन हो जाता है तो कार्पस ल्यूटियम से हार्मोन सिक्रेट किए जाते हैं, और यह टेम्परेरी होती हैं, कुछ समय के बाद यह लगभग तीन चार मंथ के बाद यह समाप्त हो जाती हैं। तो ये वर्क रहता है इसका और यह टेम्परेरी होती हैं, तो इसका आंसर ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, मनुष्य के मूत्र में निम्न में से कौन सा विटामिन अधिक मात्रा में होता है? तो सिंपल सी बात है कि जो भी जल में घुलनशील विटामिन है वही इसका आंसर है। जल में घुलनशील विटामिन बी एंड सी होते हैं, तो यहाँ पर सी ऑप्शन में दे रखा है। सी जो है यह अधिक मात्रा में पाया जाता है मनुष्य के मूत्र में, बाकी ए और ई के ये नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे छोटी कोशिका माइकोप्लाज्मा की खोज किसके द्वारा की गई? तो कौन सा साइंटिस्ट है जिसने माइकोप्लाज्मा की खोज की? तो माइकोप्लाज्मा की खोज नोकार्ड तथा रोक्स ने की थी, तो ये साइंटिस्ट का नाम आप ध्यान रखना। बोर्डेटेला पर्टुसिस रोगवाहक होता है, जो बोर्डेटेला पर्टुसिस है यह एक क्या है, यह बैक्टीरिया है, और इस बैक्टीरिया के द्वारा कौन सा डिजीज किया जाता है, कौन सा डिजीज उत्पन्न होता है, तो यह काली खांसी या कुकुर खांसी का कारण बनता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टींथ, राइबोफ्लेविन सामान्य नाम है, कौन से विटामिन का सामान्य नेम राइबोफ्लेविन है? Vitamin B nine, vitamin B six, vitamin B three या विटामिन बी टू। तो जो विटामिन बी टू है इसका सामान्य नेम होता है राइबोफ्लेविन। बाकी विटामिन बी थ्री इसका सामान्य नेम नियासिन होता है, और विटामिन जो बी सिक्स है इसका सामान्य नेम पायरिडॉक्सिन होता है, और विटामिन बी नाइन का फोलिक एसिड होता है। तो अपना आंसर इसमें से कौन सा हो जाएगा? विटामिन बी टू, जिसका राइबोफ्लेविन सामान्य नेम है।
निम्न में से कौन सा टोगा वायरस के कारण होता है? जो टोगा वायरस है उसकी वजह से कौन सी बीमारी होती है? मम्स, चिकनगुनिया, रेबीज या चिकन पॉक्स। तो चिकन पॉक्स का जो एजेंट है या फिर बोल सकते हैं कारक है, रोगवाहक है, वह कौन है? टोगा वायरस। टोगा वायरस जो है वह इसके अंदर, मनुष्य के अंदर चिकनगुनिया कोज करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिवार नियोजन कार्यक्रम कब शुरू किया गया? परिवार नियोजन कार्यक्रम सबसे पहले इंडिया ने शुरू किया था और यह 1952 में शुरू किया था। तो इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बावन। मानव में कितने जोड़ी कपाली तंत्रिकाएं पाई जाती हैं? तो मानव में 12 जोड़ी कपाली तंत्रिकाएं पाई जाती हैं जो कपाल से निकलकर अलग-अलग रीजन में जाती हैं शरीर के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसव के दौरान कौन सा हार्मोन गर्भाशय पेशियों में संकुचन करवाता है? जो गर्भाशय पेशियां होती हैं उनमें प्रसव के दौरान कौन सा हार्मोन इसमें संकुचन करवाता है? तो वह हार्मोन होता है इसमें ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन के द्वारा जो है गर्भाशय में संकुचन होता है प्रसव के टाइम और जो है बेबी बाहर आता है। निम्नलिखित में से किस रोग को स्लिम डिजीज कहते हैं? स्लिम डिजीज के नाम से जाना जाने वाला रोग कौन सा है? तो वह एड्स होता है। एड्स को स्लिम डिजीज के नाम से भी जाना जाता है। वीर्य में पाया जाने वाला अम्ल कौन सा है? वीर्य में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो वीर्य में पाया जाता है सीट्रिक अम्ल। तो इसका आंसर हो जाएगा सीट्रिक अम्ल। सक्सिनिक, लैक्टिक, मोलिक ये अम्ल नहीं प्रेजेंट होते। निम्न में से कौन सा युग्म सही है? युग्म दिए गए हैं तो निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? ये थोड़ा सा क्वेश्चन में करेक्शन कर लेना, सही नहीं है, ठीक है। तो निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? बोन कैंसर, जिसको क्या बोलते हैं? ओस्टियोसार्कोमा। मसल कैंसर, इसको मायोसार्कोमा बोलते हैं। और लिम्फ नोड कैंसर, इसको लिम्फोसार्कोमा बोलते हैं। तो ये सभी युग्म सही हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन हो जाएगा निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो उपरोक्त में से कोई नहीं, क्योंकि सभी युग्म सही हैं। विश्व स्वास्थ्य दिवस है, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो 7 अप्रैल को मनाया जाता है। तो आपको भी पता होगा, जनरल क्वेश्चन है कि 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विटामिन की कमी के कारण मस्कुलर डिस्ट्रोफी, मांसपेशियों का दुर्विकास होता है? जो मांसपेशियों में मस्कुलर डिस्ट्रोफी होती है, मांसपेशियों का दुर्विकास, यह ठीक से काम नहीं करती हैं, तो कौन से विटामिन की कमी के कारण यह होता है? तो विटामिन ई की कमी के कारण मस्कुलर डिस्ट्रोफी कोज करता है ह्यूमन के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेडिसिन का जनक कहा जाता है। तो ये साइंटिस्ट के नेम दिए गए, इनमें से मेडिसिन का जनक किसको कहा जाता है? तो आप डायरेक्ट ध्यान रखना, हिप्पोक्रेटस, इसको मेडिसिन का जनक कहा जाता है। बाकी विलियम हार्वे तो परिसंचरण तंत्र के जनक हैं, और हेल्स ने घोड़े के अंदर सबसे पहले बीपी को डिनोट किया था और ल्यूहेनवोक ने जीवित कोशिका की खोज की थी। तो जो हिप्पोक्रेटस है इस ये इनको मेडिसिन का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका कला बाह्य पदार्थों के लिए दर्शाती है। जो बाह्य पदार्थ कोशिका कला से अंदर आते हैं या कोशिका कला से बाहर जाते हैं तो इनके लिए यह क्या मोड दर्शाती हैं? तो अर्ध, ये अर्थ नहीं है, अर्ध है, अर्ध पढ़ना इसको, ये अर्ध है, ये भी अर्ध है। तो क्या दर्शाती हैं ये बाह्य पदार्थों के लिए? अर्ध पारगम्यता या पारगम्यता या फिर अपारगम्यता या चयनात्मक पारगम्यता। तो यह होती हैं सेलेक्टिवली परमेबल मेम्ब्रेन, चयनात्मक पारगम्य होती हैं बाह्य पदार्थों के लिए। तो इसका आंसर यह हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें सबसे ज़्यादा एंजाइम पाए जाते हैं। सबसे ज़्यादा एंजाइम किसके अंदर पाए जाते हैं? सेल ऑर्गेनल्स दिए गए हैं एग्जाम्पल में। सबसे ज़्यादा एंजाइम पाए जाते हैं माइटोकॉन्ड्रिया, क्योंकि आपको पता है इसके अंदर ईटीएस साइकिल, क्रेब साइकिल वगैरह चलते रहते हैं, तो इनमें बहुत सारे एंजाइम का यूज़ किया जाता है। तो जो माइटोकॉन्ड्रिया है इसके अंदर सबसे ज़्यादा एंजाइम पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, शरीर का सबसे बड़ा लसिका अंग है। तो शरीर का सबसे बड़ा लसिका अंग, लसिका जो लिम्फेटिक सिस्टम अलग से पाया जाता है। एक तो पाया जाता है ब्लड वेस्कुलर सिस्टम, रक्त परिसंचरण तंत्र, एक पाया जाता है लिम्फेटिक सिस्टम, लिम्फ परिसंचरण तंत्र। तो जो लिम्फ परिसंचरण तंत्र में सबसे बड़ा लिम्फ ऑर्गन कौन सा है, लसिका ऑर्गन कौन सा? तो यह होता है प्लीहा, वृक्क, आमाशय और यकृत नहीं होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्भ निरोधक विधि की सही शल्य चिकित्सा विधि कौन सी है? जो गर्भ निरोधक विधियां अपनाई जाती हैं, ये ये क्वेश्चन कौन से टॉपिक से लिया गया है? ये जनन स्वास्थ्य टॉपिक से लिया गया है ये क्वेश्चन। और इसमें पूछा गया है कि जो शल्य क्रियाएं होती हैं गर्भ निरोधक विधियों में, तो इनमें से कौन सी विधि सही है? तो ऑप्शन में है वैसेक्टोमी। वैसेक्टोमी की जाती है मेल के अंदर, और जो ट्यूबोक्टोमी की जाती है ये की जाती है फीमेल के अंदर, मादा के अंदर, ठीक है। और ओवरेक्टोमी भी मादा के अंदर। तो इनमें से सही कौन सी रहेगी? ये दोनों रहेगी। वैसेक्टोमी और ट्यूबेक्टोमी बिल्कुल सेफ होती है। वैसेक्टोमी के अंदर वास डिफरेंस को काट दिया जाता है, ठीक है। ट्यूबेक्टोमी के अंदर भी फेलोपियन ट्यूब को बांध दिया जाता है या काट दिया जाता है, ठीक है। तो वहाँ से गैमेट्स के मूवमेंट को रोका जाता है। तो ये दोनों सेफ होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आमाशय में HCl किसके द्वारा स्रावित किया जाता है? जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल स्रावित किया जाता है आमाशय के अंदर भोजन को पचाने के लिए, पीएच को मेंटेन करने के लिए, तो यह आमाशय की कौन सी कोशिका के द्वारा सिक्रेट किया जाता है? तो आमाशय की सभी कोशिकाओं के नाम दिए गए हैं, इनमें से कोई एक सही आंसर है। गोबलेट सेल्स के द्वारा, पैराइटल कोशिका के द्वारा या चीप कोशिका के द्वारा। तो यह सीक्रेट किया जाता है पैराइटल कोशिका के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, खुरदरी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का मुख्य कार्य है। खुरदरी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम किसको कहते हैं? जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिसके ऊपर राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं और वह प्रोटीन सिंथेसिस का वर्क करते हैं, प्रोटीन सिंथेसिस की साइट होते हैं, इसलिए उसको खुरदरी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोलते हैं क्योंकि उस पर राइबोसोम प्रेजेंट है। अब इसका मुख्य कार्य क्या है? चूंकि इसके ऊपर राइबोसोम प्रेजेंट है तो यह प्रोटीन सिंथेसिस की साइट होती है, प्रोटीन सिंथेसिस यहाँ ज़्यादा होता है, तो प्रोटीन संश्लेषण इसका मुख्य कार्य रहेगा। लिपिड संश्लेषण तो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का नहीं होता है, तो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का वर्क होता है। कोशिका भित्ति निर्माण उपरोक्त ये नहीं, सही आंसर हो जाएगा प्रोटीन संश्लेषण। सांद्रता प्रवणता के विरुद्ध आयनों की गति क्या कहलाती है? सांद्रता प्रवणता के विरुद्ध जब आयनों की गति होती है, मतलब जिधर ज़्यादा सांद्रता होती है उधर आयनों की गति हो रही है, तो यह एक प्रकार का सक्रिय परिवहन होता है, एक्टिव परिवहन होता है, इसमें एनर्जी वेस्ट की जाती है। महिला की गर्भ निरोधक गोलियों में निम्न में से कौन सा हार्मोन पाया जाता है? जो गर्भ निरोधक गोलियां यूज की जाती हैं महिलाओं के द्वारा, उनमें से कौन सा हार्मोन उनमें प्रेजेंट होता है? तो उनमें हार्मोन प्रेजेंट होता है प्रोजेस्टेरोन। एफएसएच और एलएच प्रेजेंट नहीं होते। मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दोबारा उगते हैं? तो मनुष्य के जीवन काल में जो दांत उगते हैं तो इनको दो भागों में बांटा गया, एक तो द्विबार दंती, एक एक बार दंती। वे दांत जो दो बार उगते हैं उनकी संख्या कितनी है? तो इसको याद रखने के लिए सिंपल सा एक फॉर्मूला ध्यान रखें कि जो बच्चों का फॉर्मूला होता है, बच्चों का दंत सूत्र इक्कीस सौ टू अपॉन इक्कीस जीरो टू, इक्कीस सौ दो अपॉन इक्कीस सौ दो, ये फॉर्मूला आप ध्यान रख सकते हैं। जो एडल्ट वाला है वो तो होता है इक्कीस सौ तेईस अपॉन इक्कीस सौ तेईस, लेकिन आप बच्चों वाला फॉर्मूला भी ध्यान रखें इक्कीस सौ दो अपॉन इक्कीस सौ दो। जो बच्चों वाला फॉर्मूला है इसमें जितने भी दांत प्रेजेंट हैं वह सभी दांत द्विबार दंती हैं, जितने दांत इसमें एब्सेंट हैं वह सभी एक बार दंती हैं। तो हमें क्वेश्चन पूछा है मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दोबारा उगते हैं, तो जो बच्चों वाले फॉर्मूले में जितने दांत प्रेजेंट हैं अभी उसके जितने दांत इसमें प्रेजेंट है अभी वो सभी द्विबार दंती माने जाएंगे और जितने एब्सेंट है वो एक बार दंती। तो इनकी संख्या काउंट कर सकते हैं हम। तो यहाँ पर देखें तो पाँच ऊपर प्रेजेंट है और पाँच नीचे प्रेजेंट है, और हम इसको दो से इंटू करेंगे तो बीस आ जाएगा, क्योंकि अपन ऊपर और नीचे बक्कल कैविटी में ऊपर वाले जबड़े में प्रेजेंट और नीचे वाले जबड़े में प्रेजेंट दोनों दांतों की संख्या को कैलकुलेट करेंगे तो ट्वेंटी हो जाएगा। और जो एक बार दंती होते हैं वो कितने होते हैं? बारह होते हैं। निम्न में से कौन सा एक अन्य से अलग है? कुछ चार ऑप्शन दिए हैं यहाँ पर, इनमें से जो एक है वो अन्य से अलग है। तो आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें जो ग्लूकागोन है वह एक हार्मोन है, गैस्ट्रिन भी हार्मोन है, इंसुलिन भी हार्मोन है, लेकिन जो टाइलिन है वह एक एंजाइम है जो कि सलाइवा के अंदर प्रेजेंट होता है। तो यह इन तीनों से अलग है क्योंकि ये तीनों तो हार्मोन है, लेकिन ये क्या है, ये एक एंजाइम है।
कौन सा कोशिकांग ऑक्सीजन का उत्पादन करता है? तो नॉर्मल सा क्वेश्चन है तो बिल्कुल सिंपल सा, हरित लवक के द्वारा ऑक्सीजन का प्रोडक्शन किया जाता है। गोल्जी काय, माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम इनके द्वारा नहीं किया जाता। सिक्रेटिन हार्मोन द्वारा किसका उत्पादन प्रेरित किया जाता है? जो सिक्रेटिन हार्मोन सिक्रेट होता है उसके द्वारा किसका उत्पादन प्रेरित किया जाता है? लार का उत्पादन, आमाशय रस का, अग्नाशय रस का या पित्त रस का? तो इनमें जो है अग्नाशयी रस का उत्पादन प्रेरित करता है, जबकि जो आमा लार का उत्पादन तो अपने आप भोजन को देखने मात्र या भोजन के मुंह में पहुंचने से ही सीक्रेट हो जाता है। आमाशय रस का जो उत्पादन प्रेरित किया जाता है वह होता है गैस्ट्रिन के द्वारा, और पित्त रस का कोलेसिस्टोकाइनिन सीसीके के द्वारा किया जाता है। लेकिन अग्नाशय रस का किसके द्वारा? सिक्रेटिन के द्वारा किया जाता है। तो ये क्वेश्चन यहाँ पे इंपॉर्टेंस है, इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना। डीएनए किसमें उपस्थित नहीं होता? ऐसा सेल ऑर्गेनल्स या ऐसी कोशिका जिसके अंदर डीएनए प्रेजेंट नहीं है। तो चार ऑप्शन दिए हैं, इनमें से बताना है। पादप कोशिका, पादप कोशिका में डीएनए प्रेजेंट होता है। केंद्रक में, केंद्रक में डीएनए प्रेजेंट होता है। माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया में भी इसका खुद का डीएनए प्रेजेंट होता है। लेकिन जो राइबोसोम होते हैं उनके अंदर डीएनए प्रेजेंट नहीं होता है। राइबोसोम कहाँ बनते हैं? राइबोसोम कौन, कौन से कोशिकांग के अंदर बनते हैं? तो केंद्रिका में बनते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया में, कोशिका द्रव में या गोल्जिका में। तो जो राइबोसोम है इनका निर्माण केंद्रिका में किया जाता है। तो ये एक बहुत ही वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। मानव शरीर में ग्लाइकोजिनोलाइसिस कहाँ होता है? जो ग्लाइकोजिनोलाइसिस होता है वह किस जगह पर होता है? ग्लाइकोजिनोलाइसिस क्या है? ग्लाइकोजिनोलाइसिस का मतलब है ग्लाइकोजन का टूटना और ग्लूकोज का बनना। तो ग्लाइकोजिनोलाइसिस जो प्रोसेस चलता है कहाँ चलता है? तो यह यकृत के अंदर चलता है, न कि आमाशय, आंत और वृक्क। तो यकृत इसका सही आंसर। हृदय स्पंदन को कौन नियंत्रित करता है? तो जो ऐसे नोड है उसको पेसमेकर कहा जाता है और यह हृदय स्पंदन दर को नियंत्रित करता है। विटामिन सी का स्रोत क्या है? केला, आलू, टमाटर या उपरोक्त में से कोई नहीं। विटामिन सी खट्टे फलों से मिलता है और जो टमाटर होता है यह भी विटामिन सी का एक मुख्य स्रोत होता है। तो टमाटर में विटामिन सी प्रेजेंट होता है। इसका सही आंसर ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 43, विभिन्न प्रकार की सूचनाओं का समन्वय मस्तिष्क के किस मुख्य भाग में किया जाता है? विभिन्न प्रकार की जो सूचनाएं होती हैं उनका समन्वय मस्तिष्क के किस भाग में होता है और उस मुख्य भाग का नाम बताना है। तो वह है केंद्रीय तंत्रिका तंत्र। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र जिसमें कि ब्रेन प्रेजेंट है और मेरुरज्जु प्रेजेंट है, स्पाइनल कॉर्ड प्रेजेंट है। तो जो ब्रेन है उसके अंदर मुख्य सूचनाओं का, जो भी सूचनाएं पहुंचती हैं उनका मुख्य रूप से समन्वय किया जाता है मस्तिष्क के अंदर। ठीक है, परिधि तंत्रिका तंत्र, स्वायत्त तंत्रिका तंत्र ये नहीं रहेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पाचक एंजाइम नहीं है? एंजाइम दिए गए हैं, इनमें से कोई ऐसा एक एंजाइम है जो कि पाचक एंजाइम नहीं है। तो एंटेरोकाइनेज यह एक पाचक एंजाइम है जो कि ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में कन्वर्ट करता है, ट्रिप्सिन भी है पाचक एंजाइम। एमाइलेज, एमाइलेज भी पाचक एंजाइम है, कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन करता है। लेकिन एंटेरोगेस्ट्रिन जो है यह गैस्ट्रिन, गैस्ट्रिक जूस के सिक्रेशन को प्रिवेंट करता है, तो यह सही आंसर रहेगा इसका। भूखे मनुष्य में सबसे पहले कौन सा संचित पदार्थ उपयोग में आता है? कोई मनुष्य अगर भूखा है तो उसके अंदर जो संचित पदार्थ होते हैं, प्रोटीन, विटामिन, वसा, ग्लाइकोजन इत्यादि, इनमें से सबसे पहले उससे एनर्जी किससे मिलेगी उस व्यक्ति को? तो ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन ऐसा उसके अंदर पदार्थ है जो उसमें सबसे पहले उपयोग में लिया जाएगा उसके कामकाज में, एनर्जी बनाने में, जिसका सही आंसर ये हो जाएगा। निम्न में से पित्त रस में पाया जाने वाला एंजाइम है, तो ये तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, पित्त रस में तो कोई एंजाइम ही नहीं प्रेजेंट होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं, क्योंकि पित्त रस में तो कोई सा भी एंजाइम नहीं पाया जाता है। निम्न में से अपेंडिक्स किसका भाग है? जो अपेंडिक्स पाई जाती हैं पेट के अंदर, जो कि एक अपना एलिमेंट्री के नाल है, आहार नाल है, उसका एक अवशेषी भाग होता है जिसका कोई यूज नहीं होता है, उस, उसको हम अपेंडिक्स बोलते हैं। और अगर उसकी वृद्धि हो जाए तो वह पेट दर्द कोस करता है। तो इसमें से निम्न में से जो आहार नाल के जो भाग दिए गए हैं, ऐसा कौन सा भाग है जिसमें वह अपेंडिक्स प्रेजेंट होता है? तो वह अपेंडिक्स प्रेजेंट होता है किसके अंदर? इनमें से अपेंडिक्स प्रेजेंट होता है सीकम के अंदर, न तो कोलोन के अंदर, न मलाशय के अंदर, न ही क्षुद्रांत्र के अंदर। जो सीकम होता है, बड़ी आंत का जो पहला भाग होता है सीकम, उसके अंदर यह प्रेजेंट होता है। अग्नाशय की डेल्टा कोशिका से स्रावित होने वाला हार्मोन है। अग्नाशय की डेल्टा कोशिका से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? जो डेल्टा कोशिका है वो सोमेटोस्टेटिन का सिक्रेट करती है, जो बीटा सेल होती है वह इंसुलिन का, और अल्फा सेल ग्लूकागोन का, और डेल्टा सेल सोमेटोस्टेटिन का। सिक्रेटिन तो यहाँ सिक्रेट नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के हाथ का डिजिटल फॉर्मूला है। डिजिटल फॉर्मूले से मतलब है कि जो मनुष्य का हाथ होता है, अंगूठा होता है, उंगलियां होती हैं, तो इसमें डिजिटल जो डिजिट होते हैं अपन जिस पे गिनतियां गिनते हैं, इनको डिजिट बोलते हैं, फेलेजेस। तो इनका फॉर्मूला भी पूछा जाता है एग्जाम के अंदर। तो इनका फॉर्मूला क्या होता है? तो वह होता है two three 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 three, दो तो अंगूठे के, बाकी जो तीन तीन दे रखे हैं वो चार उंगलियों के दे रखे हैं। तो ये इसका सही फॉर्मूला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में फ्लोटिंग रिब्स की संख्या होती है। फ्लोटिंग रिब्स किसे कहते हैं?
फ्लोटिंग रिब्स जो अपन ने कंकाल तंत्र पढ़ा था, उसके अंदर जब रिब्स की स्टडी की थी उसमें देखा था कि जो इलेवंथ और ट्वेल्थ पेयर के नंबर की जो रिब्स हैं वह फ्लोटिंग होती है। फ्लोटिंग इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि वह आगे से स्टर्नम को नहीं जुड़ती, स्टर्नम से आके नहीं जुड़ती, वो बस फ्लोटिंग रहती हैं, तैरती हुई रहती हैं, कहने करते हुए आर्टिकुलेट नहीं करती स्टर्नम से, या कह सकते हैं उरोस्थि से आर्टिकुलेट नहीं करती। तो इनकी संख्या कितनी होती है? तो चार होती हैं, क्योंकि दो पेयर होते हैं, एक पेयर में दो प्रेजेंट होती हैं। इलेवंथ और ट्वेल्थ नंबर की जो पेयर है उसमें चार होती हैं इनकी संख्या, जो कि फ्लोटिंग रिब्स कहलाती हैं। ऑक्सीजन की कमी या कार्बन डाइऑक्साइड की अधिकता से दम घुटने की स्थिति को कहा जाता है। जो ऑक्सीजन की कमी हो जाए या कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ोतरी हो जाए तो दम घुटना शुरू हो जाता है, और ऐसी स्थिति को क्या कहा जाता है? तो ऐसी स्थिति को कहा जाता है एस्फाइक्सिया। एस्फाइक्सिया में ऐसा होता है, जबकि एनोइया में संवातन का स्थायी तौर पर रुकना एनोइया कहलाता है। और जो हाइपोक्सिया, इसमें O2 की कमी जो है आ जाती है, मतलब ऊतकों को O2 की पूर्ति नहीं हो पाती है, कम पूर्ति होती है ऊतकों को। और जो एनोक्सिया है इसके अंदर O2 की आपूर्ति ऊतकों को बंद हो जाती है, तो एनोक्सिया कहलाता है। मनुष्य में ट्रेकियल शल्यों की संख्या कितनी होती है? तो मनुष्य में ट्रेकियल शल्यों की संख्या होती है 16 से 20 लगभग, ये नहीं होती। मस्तिष्क में श्वसन केंद्र किसमें उपस्थित होता है? तो मस्तिष्क में श्वसन केंद्र मेडुला ऑब्लोंगेटा के अंदर प्रेजेंट होता है, इनमें नहीं प्रेजेंट होता। निम्न में से किसके द्वारा फेफड़ों की सुरक्षा की जाती है? भाई फेफड़ों की सुरक्षा किसके द्वारा की जाती है? जो लंग्स हैं उसकी सुरक्षा किस किसके द्वारा की जाती है? पसलियों के द्वारा, यस, पसलियां उसके चारों तरफ प्रेजेंट है। कशेरुक दंड के द्वारा, यस, पीछे की साइड पृष्ठ साइड से कशेरुक दंड उसकी सुरक्षा करती हैं, और आगे से उरोस्थि स्टर्नम उसकी सुरक्षा करती है। तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे मजबूत पेशी है। मानव शरीर के अंदर सबसे मजबूत पेशी होती है जबड़े की पेशी, जिसका नाम है मैसेस्टर। बाकी जो ये नेक्स्ट वाली है स्टेपीडियस, ये तो कान में प्रेजेंट सबसे छोटी पेशी होती है। और जो ग्लूटियस मैक्सिमस है ये कुल्हा पेशी होती है और सबसे बड़ी होती हैं। और सबसे लॉन्गेस्ट पेशी होती है सार्टोरियस, जो कि जंघा में पाई जाती हैं। लेकिन हमें क्वेश्चन पूछा है सबसे मजबूत, तो ये जबड़ा पेशी होती है मैसेस्टर। अगला क्वेश्चन है, मानव में परिसंचरण तंत्र का विकास कौन सी जननिक परत से हुआ है? जो एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म पाई जाती हैं उनमें से कौन सी परत से परिसंचरण तंत्र का विकास हुआ है? तो जो मध्य जन स्तर है मीजोडर्म, इससे परिसंचरण तंत्र का विकास हुआ है। पेशी संकुचन की क्रियात्मक इकाई क्या है? जो पेशियों में संकुचन होता है इसी की वजह से हम मूवमेंट कर पाते हैं। तो जो पेशियों में संकुचन होता है ये उसी उन पेशियों की क्रियात्मक इकाई क्या होती है? सार्कोप्लाज्म नहीं, ये तो जो पेशी कोशिका है उसके प्लाज्मा को सार्कोप्लाज्मा बोलते हैं और उसकी जो मेम्ब्रेन होती है उसको सार्कोलेमा बोलते हैं। लेकिन जो सार्कोमियर है यह वह एरिया है जहाँ पर जो एक्टिन फाइबर होते हैं, एक्टिन और मायोसिन फाइबर एक दूसरे के ऊपर फिसलते हैं, तो इसको क्रियात्मक इकाई बोलते हैं। तो ये सही आंसर रहेगा इसको।
लगातार कार्य करने पर मांसपेशियों के अंदर निम्न में से किसके जमाव के कारण हमको थकान होती है? जो लगातार हम जैसे कार्य कर रहे हैं, हम दौड़ रहे हैं या कोई कार्य कर रहे हैं, तो हमको जब थकान होती है मांसपेशियों में, तो हमारी मांसपेशियों में कौन सा एसिड का जमाव हो जाता है यहाँ पर? तो ये होता है लैक्टिक एसिड, न कि एसिटिक या मेलिक या ग्लूकोज। लैक्टिक एसिड के जमाव की वजह से हमें थकान महसूस होती है, हमें पेन फील होता है। वृक्क के द्वारा कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? वृक्क भी एक हार्मोन सिक्रेट करता है और वह हार्मोन होता है इरिथ्रोपोएटिन, ठीक है। सिक्रेटिन, एल्डोस्टेरोन, ये तो अलग, टेस्टोस्टेरोन वृषण के द्वारा, एल्डोस्टेरोन एड्रेनलिन ग्लैंड के द्वारा, और सिक्रेटिन यह स्टमक में सिक्रेट होता है। लेकिन यहाँ पर यह सिक्रेटिन कहाँ सिक्रेट होता है? उसमें इंटेस्टाइन में। लेकिन जो इरिथ्रोपोएटिन है यह सिक्रेट होता है किडनी के द्वारा या बोल सकते हैं वृक्क के द्वारा। ब्लड डायलिसिस क्या कहलाता है? ब्लड डायलिसिस सभी को पता है, जिसकी किडनियां खराब हो जाती हैं उसके अंदर ब्लड डायलिसिस करते हैं, ये कृत्रिम वृक्क कहलाता है। ग्लोमेरुलस से संपुट में द्रव्य के छनने के लिए प्रभावी दाब आवश्यक होता है। जब हमने परि उत्सर्जन तंत्र देखा था तो उसमें हमने ग्लोमेरुलस की स्टडी की थी। जो नेफ्रॉन होते हैं उसमें एक प्यालेनुमा संरचना पाई जाती है। तो ग्लोमेरुलस से संपुट में जो द्रव्य छनता है उसमें कितना दाब प्रभावी आवश्यक होता है ताकि वो द्रव्य छन सके, तो वह दाब होता है यहाँ पर 10 से 25 एम एम एच जी। तो ये आप ध्यान रखना, इसको एग्जाम में पूछा जा सकता है। परिसंचरण तंत्र का अध्ययन क्या कहलाता है? परिसंचरण तंत्र का अध्ययन एंजियोलॉजी कहलाता है और father of angiology William Harvey. मनुष्य और पक्षियों का परिसंचरण तंत्र होता है। तो मनुष्य और पक्षियों का परिसंचरण तंत्र होता है वह दोहरा होता है, चार चेंबर पाए जाते हैं, ठीक है, और बंद होता है, क्लोज टाइप का होता है। रक्त जो है वह रक्त वाहिनिकाओं में बहता है, तो दोहरा और बंद टाइप का होता है, इनमें से नहीं होता, एकल नहीं होता और खुला नहीं होता है, दोहरा और बंद प्रकार का होता है। मनुष्य में पल्मोनरी धमनी कहाँ से प्रारंभ होती है? जो पल्मोनरी धमनी हृदय से अशुद्ध रक्त लेकर फुसफुस तक जाती हैं उसको हम पल्मोनरी धमनी कहते हैं। अशुद्ध रक्त हृदय से फुसफुस तक ले जाती हैं। तो यह कहाँ से निकलती हैं? तो यह दाएं आलिंद या बाएं निलय या दाएं निलय या बाएं आलिंद कहाँ से निकलती हैं? तो यह निकलती हैं निलय से। जो आलिंद होते हैं ऊपर वाले होते हैं, जो निलय होते हैं नीचे वाले होते हैं। लेकिन जो दायां निलय होता है वहाँ से यह निकलती हैं और लंग्स को जाती हैं। जो राइट साइड का वेंट्रिकल है वहाँ से यह निकलती हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव मस्तिष्क एक ठोस परत से घिरा रहता है जिसे कहा जाता है। मानव का जो मस्तिष्क है वह बहुत सारे आवरण से घिरा रहता है, उसमें से एक ठोस आवरण होता है, ठोस परत होती है, उसका नाम बताना है, तो उसका नाम होता है ड्यूरामेटर। पायामेटर इसके अंदर सबसे अंदरी अन, आंतरिक भाग होता है, जो बाहरी भाग होता है ठोस प्रकार का वह होता है ड्यूरामेटर। बाकी उसके अंदर द्रव्य भरे रहते हैं, श्वेत द्रव्य और दूसरा द्रव्य, लेकिन हमें आवरण का नाम पूछा है तो वह है ड्यूरामेटर। जीवाणु बोझी की खोज किसने की? जो जीवाणु बोझी है, जो जीवाणुओं के अंदर उसको इन्फेक्ट करता है उसको जीवाणु बोझी कहते हैं। तो इसकी खोज किसने की? तो इसकी खोज की थी एफ डब्ल्यू पुआर्ट ने। तो ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। विभिन्न प्रकार की सूचनाओं का समन्वय मस्तिष्क के किस मुख्य भाग में किया जाता है? आई थिंक ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है यहाँ पर, इसका आंसर ये लगाया था अभी हमने थोड़ी देर पहले केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं जो लास्ट एग्जाम में पूछा गया है कि मीना माता रोग किसके द्वारा पानी के प्रदूषण से फैलता है। मतलब पानी में ऐसा कौन सा पदार्थ मिल जाता है जिससे पानी प्रदूषित हो जाता है और उस प्रदूषित पानी को पीने से मीना माता रोग फैलता है, तो वह किसके द्वारा होता है? पारद, एच जी, जिसको पारा भी बोलते हैं, इसके द्वारा होता है। टिन इन इसके द्वारा नहीं होता है, टिन का फॉर्मूला होता है एस एन और लेड का होता है पी बी, तो इसके द्वारा नहीं होता है। और C H three N C methyl isocyanate के द्वारा भी नहीं होता है। सही आंसर है एच जी, पारा के द्वारा। लवण संतुलन से संबंधित ग्रंथि है। लवण संतुलन, लवण का संतुलन कौन करता है? तो आपको बताया जो एड्रिनल ग्लैंड है किडनी के ऊपर ही प्रेजेंट है और यह लवण संतुलन से संबंधित होती है, लवण का मेंटेनेंस रखती हैं। कीटाहारी पादप कौन सा है? यह भी एक लास्ट एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। कीटाहारी पादप कौन सा है? तो यूट्रिकुलेरिया, अब तक तो आपने सोल्व भी कर लिया होगा आई थिंक। यूट्रिकुलेरिया जो है कीटाहारी पादप कहलाता है। निम्न में से अरस्तु के बारे में कहना सही होगा। अरस्तु जो साइंटिस्ट हैं उनके बारे में कौन सा कथन सही होगा कि ये जीव विज्ञान के जनक है या फिर ये जंतु विज्ञान के जनक है, या ये दोनों के जनक है या पादप विज्ञान के जनक है? तो ये दोनों के जनक है, जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान, बायोलॉजी और जूलॉजी दोनों के जनक अरस्तु हैं, जबकि पादप विज्ञान के जनक थियोफ्रेस्टस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह स्थान जहां छोटे जंतु जैसे दीमक, मक्खी, केंचुए आदि उनके स्वभाव के अनुसार पाले जाते हैं, क्या कहलाता है? तो ऐसे जगहों को टेरेरियम कहते कहते हैं, टेरेरियम। ठीक है, यह भी लास्ट एग्जाम का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन हार्मोन तथा एंजाइम दोनों की तरह कार्य करता है? ऐसा कोई है इनमें से जो हार्मोन तथा एंजाइम दोनों की तरह कार्य करता है? तो यह होता है रेनिन, जो कि स्टमक में एंजाइम की तरह वर्क करता है और जो किडनी में जहाँ पर रिलीज होता है रेनिन हार्मोन, वहाँ पर यह हार्मोन की तरह वर्क करता है। यह रिलीज होता है एड्रेनलिन ग्लैंड से रेनिन हार्मोन, जो कि हार्मोन की तरह भी वर्क करता है और स्टमक के अंदर यह एंजाइम की तरह भी वर्क वर्क करता है, कार्य करता है। अदरक का रूपांतरण है, भाई जो अदरक है वह किसके रूपांतरण से बनी है? तो अदरक जो है वह तने का रूपांतरण होती है। यह भी लास्ट एग्जाम का क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वातावरण के अनुरूप पौधों व जंतुओं में पाए जाने वाले शारीरिक लक्षणों को कहते हैं। वातावरण के अनुरूप पौधे और जो जंतु होते हैं वह अपने शारीरिक लक्षणों को जो परिवर्तन जो लाते हैं, वातावरण के जो भी, वातावरण में जो भी परिवर्तन आते हैं उन परिवर्तनों के फलस्वरूप पौधे और जंतु अपने शारीरिक लक्षणों को बदल लेते हैं। तो ऐसे शारीरिक लक्षणों को क्या कहते हैं? तो अपन कहते हैं अनुकूलन। जैसे कि विंटर में रहने वाले जो बर्फीले स्थानों में रहने वाले जो बाल होते हैं उनके बाल बड़े-बड़े होते हैं, तो यह एक प्रकार का अनुकूलन है जो उन्हें ठंड से बचाता है। जैसे गाय भैंस होती है, इनके बाल बड़े होते हैं जो इनको ठंड से बचाते हैं, तो ये अनुकूलन कहलाते हैं। पैराथॉर्मोन की कमी से होता है। पैराथॉर्मोन की कमी से क्या होता है? तो पैराथॉर्मोन जो हार्मोन होता है पैराथायराइड ग्रंथि के द्वारा रिलीज होता है, ये कैल्शियम के लेवल को मेंटेन करता है। तो रक्त में कैल्शियम के स्तर में गिरावट पैराथार्मोन की कमी से होता है, क्योंकि ये कैल्शियम लेवल को बनाए रखना है। अगर पैराथार्मोन की कमी आ जाती है तो कैल्शियम के लेवल में गिरावट आ जाती है। किस रोग में जैवीय संचरण नहीं होता है? यह भी एक पुराना क्वेश्चन है, लास्ट एग्जाम में पूछा गया। तो जो मलेरिया है, जैविक संचरण से मतलब है जीव से संचरण हो रहा है, जैविक संचरण मतलब जीव से संचरण हो रहा है। तो मलेरिया आपको पता है मच्छर के काटने से फैलता है, फाइलेरिया यह भी मच्छर से होता है, और मादा क्यूलेक्स मच्छर से होता है फाइलेरिया। और जो हैजा है यह दूषित भोजन से होता है, और कालाजार होता है लेशमानिया से। तो यह तीनों तो जीवों से हो रहे हैं और यह दूषित भोजन से हो रहा है, तो हैजा इसका आंसर। हार्मोन शब्द किसने दिया? यह भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हार्मोन शब्द जो है वह बेलिस व स्टार्लिंग ने दिया। निम्न में से माइकोप्लाज्मा द्वारा उत्पन्न रोग है। माइकोप्लाज्मा के द्वारा कौन सा रोग उत्पन्न होता है? ये क्वेश्चन भी शायद रिपीट हुआ है। माइकोप्लाज्मा जो है पपीते का गुच्छी चूर्ण रोग, सूर्यमुखी का एस्टर पीला रोग और बैगन का लघु पूर्ण रोग, ये सभी रोग माइकोप्लाज्मा के द्वारा होता है। सबसे कम प्रकाश संश्लेषण कौन से रंग में होता है? तो बैंगनी कलर के में होता है। और सबसे अधिक प्रकाश संश्लेषण होता है लाल रंग में, तो ये आप ध्यान रखना। कार्बन डाइऑक्साइड को प्रकाश संश्लेषण का सीमाकारी कारक कहा जाता है। जो प्रकाश संश्लेषण होता है उसका सीमाकारी कारक कार्बन डाइऑक्साइड को कहा जाता है। और जो सीमाकारी सिद्धांत है, सीमाकारी कारक का जो सिद्धांत है ये किसने दिया? तो ये ब्लैकमैन ने दिया था। इनका कहना था कि कोई भी अगर प्रोसेस होता है उस प्रोसेस में अगर कोई चीज़ों की ज़रूरत है, जैसे कार्बन, ये प्रकाश संश्लेषण में कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत है, तो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा अधिक या कम, इस पर जो है प्रकाश संश्लेषण डिपेंड करता है। तो एक मिनिमम क्वांटिटी में जिस भी तत्व की आवश्यकता होती है जिससे कि प्रोसेस डन हो जाए, उसको हम सीमाकारी कारक कहते हैं कि भाई इतनी CO2 तो होनी ही चाहिए तभी प्रकाश संश्लेषण होएगा। ठीक है, तो ऐसे चीज़ों को सीमाकारी कारक कहा जाता है और प्रकाश संश्लेषण में सीमाकारी कारक का काम कार्बन डाइऑक्साइड करता है।
बीज की वह अवस्था, जो सीड्स होते हैं उनकी वह अवस्था जिसमें वह अपने उन्मूलन का गुण खो देते हैं, मतलब वह उगने का गुण खो देते हैं, तो इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं सुप्तावस्था, न कि उन्मूलनावस्था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन होता है और अर्धसूत्री विभाजन की ऐसी अवस्था जिसमें गुणसूत्र बिंदुओं का विभाजन तो नहीं होता है, लेकिन इस अवस्था में समजात जोड़े के जो गुणसूत्र होते हैं वो आधे आधे होकर विपरीत ध्रुव की ओर गति दर्शाते हैं। तो ऐसा कौन से अवस्था में होता है? जो हमने अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट देखा था तो उनमें हम उसमें हमने यह एनाफेज फर्स्ट में देखा था जिसमें कि गुणसूत्र बिंदुओं से गुणसूत्र विभाजन तो नहीं होता है, लेकिन गुणसूत्र आधे आधे होकर विपरीत ध्रुव की ओर चले जाते हैं और जो गुणसूत्र बिंदुओं का विभाजन होता है वह जो सेकंड मियोसिस सेकंड होता है उसके अंदर होता है। तो इसका आंसर ये रहेगा एनाफेज फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टोमेटा की रक्षक कोशिका के फूलने से वह, जब स्टोमेटा की रक्षक कोशिका फूलती हैं तो क्या होता है? वह खुल जाते हैं, वह बंद हो जाते हैं, खराब हो जाते हैं या उपरोक्त में से कोई नहीं, तो वह खुल जाते हैं। रक्षक कोशिका के फूलने से एंडोस्मोसिस होता है, अंतःपरासरण होता है और वह फूल जाते हैं और फूलने से वह स्टोमेटा खुल जाते हैं। ग्लाइकोलाइसिस पथ तथा क्रेब्स चक्र का मध्यवर्ती उत्पाद है। जो ग्लाइकोलाइसिस पथ होता है, ग्लाइकोलाइसिस पाथवे चलता है और जो क्रेब्स साइकिल चलता है, इनके बीच में एक उत्पाद बनता है, तो वह उत्पाद होता है एसिटाइल को ए, न कि ग्लूकोज, पायरुविक एसिड और ओ ए। एसिटाइल को ए बनता है, ग्लाइकोलाइसिस होता है, ग्लाइकोलाइसिस के बाद फिर जो पायरुविक एसिड बनता है उससे एसिटाइल को ए बनता है और फिर वह इंटर कर जाता है किसमें? क्रेब्स चक्र में। बिंदु स्त्रवण निम्न में से पादप की किस क्रिया को बताता है? जो बिंदु स्त्रवण होता है पादपों में वह कौन सी क्रिया को बताता है? तो वह उत्सर्जन को बताता है। नॉर्मल सी बात है, बिंदु स्त्रवण और रस स्त्रवण जो हमने उत्सर्जन में पढ़े थे, अगर कोई स्टूडेंट नया है तो वह Prime Biology की प्लेलिस्ट में जाकर सभी टॉपिक क्लियर कर सकता है, सभी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो अवेलेबल हैं। इलेक्ट्रॉन परिवहन तंत्र ईटीएस कहाँ पर चलता है? इलेक्ट्रॉन परिवहन तंत्र कहाँ पर चलता है? तो इलेक्ट्रॉन परिवहन तंत्र कोशिका से बाहर नहीं, कोशिका के अंदर केंद्रक में नहीं, कोशिका द्रव में नहीं, माइटोकॉन्ड्रिया में चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनाक्सी श्वसन के दौरान कितनी ऊर्जा का निर्माण होता है? जो अनाक्सी श्वसन होता है O2 के एब्सेंस में, उसके दौरान दो एटीपी का निर्माण होता है और ऑक्सी श्वसन में 36 एटीपी का निर्माण होता है और दोनों का मिला के 38 एटीपी का निर्माण होता है, लेकिन केवल एक अनाक्सी श्वसन में दो एटीपी का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के हृदय चक्र में आलिंद प्रकुंचन समय कितना होता है? जो मनुष्य के अंदर कार्डियक साइकिल चलता है, हृदय चक्र चलता है, जिसका टोटल समय होता है पॉइंट एट सेकंड, जिसके अंदर वह लब डब ध्वनि उत्पन्न करता है और आलिंद निलय प्रकुंचन और संकुचन होते हैं। ठीक है, तो जो आलिंद होता है ओरिकल, उसके अंदर जो संकुचन होता है या बोल सकते हैं प्रकुंचन होता है, वो पॉइंट एट सेकंड में से कितने समय के लिए होता है? तो वह होता है पॉइंट वन सेकंड के लिए प्रकुंचन आलिंद के अंदर।
और पॉइंट सेवन सेकंड के लिए उसमें शिथिलन रहता है। पॉइंट थ्री सेकंड का निलय के अंदर प्रकुंचन रहता है और पॉइंट फाइव सेकंड का निलय के अंदर शिथिलन रहता है। लेकिन क्वेश्चन पूछा आलिंद प्रकुंचन कितना होता है, तो पॉइंट एट सेकंड में से पॉइंट वन सेकंड तक हृदय के अंदर आलिंद का प्रकुंचन रहता है, दोनों आलिंद का। तो आज के लिए इतना ही, आज हम बस इतने ही क्वेश्चन देख रहे हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर से आएंगे क्वेश्चन बैंक थर्ड में, हम और नए नए क्वेश्चन करेंगे, साथ ही कुछ पुराने क्वेश्चन भी करेंगे ताकि और अच्छी प्रैक्टिस होती रहे। तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स तक शेयर कर दीजिए और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी नेक्स्ट वीडियो आएगा क्वेश्चन बैंक का तो आपको पता चल जाएगा। आप रेगुलर प्रैक्टिस करते रहें जब तक कि एग्ज़ाम नहीं आ जाता, उससे प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी तो एग्ज़ाम क्लियर करना आसान हो जाएगा।